दोस्तों ipl 2022 के mega auction से पहले प्री ऑक्शन जो है वो हो चुका है शुरू, जहां पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन छह बड़े खिलाड़ियों के बारे में जो कि इस प्री ऑक्शन में mega Auction से पहले ही बिकते हुए हमें आने वाले हैं नजर। तो काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, तो आप इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। और दोस्तों आप कौन-कौन से खिलाड़ियों को प्री ऑक्शन में बिकते हुए देखना चाहते हैं, आप अपनी राय कमेंट कर कर जरूर बताएं। दोस्तों ये प्री ऑक्शन जो है वो रखा गया है दो नई टीमों के लिए, यानी कि लखनऊ और अहमदाबाद की टीम के लिए, जहां पर ये दोनों ही टीमें mega Auction से पहले तीन-तीन खिलाड़ियों को अपने स्क्वाड में जो है वो शामिल कर सकती हैं। जहां पर दोस्तों जो फर्स्ट रिटेन प्लेयर होगा उसकी प्राइस होगी 15 करोड़ रुपए, जो सेकंड रिटेन प्लेयर होगा या फिर कहें जो सेकंड प्लेयर यहां पर बिकेगा ऑक्शन में उसकी प्राइस होगी 11 करोड़ रुपए और थर्ड प्लेयर की प्राइस जो है वो होने वाली है 7 करोड़ रुपए। चलिए बात करते हैं उन छह प्लेयर्स की जो कि इस प्री ऑक्शन में बिकते हुए हमें नजर आ सकते हैं। सबसे पहला नाम है दोस्तों kl राहुल का, और kl राहुल का नाम लगभग कंफर्म है कि इस प्री ऑक्शन में ये जो है हमें बिकते हुए नजर आएंगे और लखनऊ की टीम यहां पर सामने निकल कर आई है जिनके स्क्वाड का हिस्सा kl राहुल जो है वो हो सकते हैं। दोस्तों लिस्ट में अगला नाम जो है वो है राशिद खान का। जी हां दोस्तों, kl राहुल के अलावा राशिद खान को भी लखनऊ की टीम से बहुत ही बढ़िया ऑफर आया है और ये भी हमें लखनऊ के स्क्वाड में जाते हुए नजर आ सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों अब अगले खिलाड़ी की, पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा भारत की सबसे बड़ी ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म रेडी अन्ना के बारे में, जहां पर आप क्रिकेट, फुटबॉल और 160 प्लस गेम खेलकर लाखों रुपए जीत सकते हैं। ये 85 प्लस ब्रांचों पर ऑपरेट होता है, 24/7 का आपको विड्रॉल मिलेगा, रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंटेशन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो नीचे दिए गए लिंक से अभी इन्हें व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर कॉन्टैक्ट करें। अगला नाम है लिस्ट में दोस्तों यहां पर हार्दिक पंड्या का। जी हां दोस्तों, यहां पर अहमदाबाद की टीम की तरफ से अपडेट आई है कि हार्दिक पंड्या को अहमदाबाद की टीम जो है प्री ऑक्शन में ही खरीद सकती है। अहमदाबाद की टीम दोस्तों डेविड वार्नर को भी जो है वो टारगेट कर सकती है और डेविड वार्नर इनके नए कप्तान भी जो है वो हो सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगला नाम है वो है युजवेंद्र चहल का। इन्हें भी यहां पर प्री ऑक्शन में बिकता हुआ हम जो है वो देख सकते हैं। वहीं दोस्तों लिस्ट में जो आखिरी नाम है वो है ईशान किशन का। जी हां दोस्तों, ईशान किशन भी एक नाम जो है वो सामने निकल कर आया है जो कि इस प्री ऑक्शन में हमें बिकते हुए जो है वो आ सकते हैं नजर। तो दोस्तों ये है वो छह बहुत ही बड़े खिलाड़ी जो कि प्री ऑक्शन में ही बिकते हुए हमें नजर आ सकते हैं, यानी कि ये प्लेयर mega Auction में जाने से पहले ही इनको नई टीमें जो है वो मिल सकती है अहमदाबाद या फिर लखनऊ के रूप में। इनमें से दोस्तों आप कौन-कौन से खिलाड़ी को प्री ऑक्शन में बिकते हुए देखना चाहते हैं, आप अपनी राय कमेंट कर कर जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।